आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही यूनिक सी रेसिपी नवरात्रि में बनने वाले falahari seekh kabab. जी हाँ, जितना यूनिक इसका नाम है, टेस्ट भी उतना ही बढ़िया। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रजनी और ममा किचन में आपका स्वागत है। falahari seekh kabab बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं 8 से 10 काजू, 1/4 कप मूंगफली के दाने, 1 कप मखाना, धनिया, अदरक बारीक कटा हुआ और हरी मिर्च बारीक कटी हुई। इस सबसे पहले हम कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच घी का डालेंगे, जिसमें हम सारे मखानों को भून लेंगे। क्योंकि हम यहाँ पर कोई बाइंडिंग यूज़ नहीं कर रहे, तो इसलिए हम जो कबाब की बाइंडिंग है वो मखाने और ड्राई फ्रूट से देंगे। इसके साथ ही इसी कढ़ाई में मैं डाल दूंगी मूंगफली और काजू। इनको भी बिल्कुल लो फ्लेम पर भून लेंगे। इसको हमने बिल्कुल कलर चेंज नहीं करना, सिर्फ इनको हल्का सा भूनना है, जिससे कि इनका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए और ये हल्के से क्रंची हो जाएं, जिससे हमें मिक्सी में पीसने में इनको परेशानी ना हो और बहुत ही इजीली ये मिक्सी में पिस जाएं। मिक्सी में पीसते हुए ध्यान देना है, हमें इसका पाउडर नहीं बनाना, मोटा-मोटा ही क्रश करना है। क्रश करने के बाद हम इसको डाल देंगे एक मिक्सिंग बाउल में। इसके साथ ही मैं इसमें डालूंगी 1.5 कप उबला हुआ और ग्रेट किया हुआ आलू और आलू का आधा 3/4 कप पनीर, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और ग्रेट किया हुआ अदरक, धनिए के पत्ते। आलू को उबालते हुए ध्यान देना है कि आलू को बहुत ज़्यादा नहीं उबालना और हो सके तो आलू को उबालने के बाद ठंडा करके आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं, जिससे कि आलू थोड़े से टाइट हो जाएगा और हमें कबाब बनाने में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगी। मसालों में मैं इसमें डालूंगी नमक। नमक की जो हम स्वाद अनुसार डालेंगे। साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप नवरात्रि में जो भी मसाला नहीं खाते, इसमें से आप उस मसाले को छोड़ सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। साथ ही मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर। <clears throat> बस अब इन सबको मिक्स कर लेना है। हमारा कबाब का मिक्सचर तैयार है। अब कबाब तो बिना चटनी के अधूरे हैं, तो हम चटनी बनाने के लिए यहाँ पर ले रहे हैं धनिया, कुछ पुदीने के पत्ते, 4 से 5 हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा। इसके टेक्सचर को बढ़ाने के लिए यहाँ पर मैं डालूंगी 4 बड़े चम्मच मूंगफली के दाने और नमक स्वाद अनुसार। मूंगफली के दाने डालने से इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। और इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ 4 बड़े चम्मच दही के। दही यहाँ पर मैंने थोड़ा सा खट्टा लिया है। अगर आपका दही नॉर्मल है, खट्टा नहीं है, तो कोई बात नहीं, आप इसमें एक नींबू का रस भी डाल सकते हैं। बहुत ही tasty सी तीखी खट्टी चटनी बनेगी।
चटनी हमारी तैयार है, इसका टेक्सचर भी बहुत बढ़िया आया है। अब हम कबाब तैयार कर लेते हैं। कबाब के लिए मैंने यहाँ पर स्क्वेयर को लिया है। स्क्वेयर को मैंने पहले पानी में डिप कर दिया था जिससे कि वो हल्के से फूल गए। इसके बाद स्क्वेयर से मैं इस मिक्सचर को लगाऊंगी, हल्का सा पानी हाथ लगा के दबाकर मैं इसको कबाब की शेप दे दूंगी। अगर आपके पास स्क्वायर नहीं है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आप नॉर्मल ऐसे भी इसको कबाब की शेप दे सकते हैं, चाहें तो इसको कटलेट की शेप भी दे सकते हैं, लेकिन हल्की सी कबाब की शेप देने से देखते ही मन करता है कि कबाब है तो इसको टेस्ट ज़रूर किया जाए, तो मैंने कबाब की शेप दी है। अब मैं इनको रोस्ट कर लूँगी। रोस्ट करने के लिए मैंने यहाँ पर तवा, तवे को गैस पर गर्म करने के लिए रखा है। तवे पर मैंने डाला है घी। घी को मैंने हल्का सा मेल्ट कर लिया था। आप व्रत में जो भी घी या फिर ऑयल यूज़ करते हैं उसको यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच मैंने तवे पर घी डाला है, उसके ऊपर मैंने कबाब को रख दिया है। बहुत ही कम ऑयल में, बहुत ही कम घी में बन जाते हैं और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही tasty बनते हैं। आप चाहें तो इसको बेक भी कर सकते हैं और फ्राई भी कर सकते हैं। हाँ, फ्राई करने के लिए आपको इसमें मखाने की और थोड़े से काजू की क्वांटिटी को ज़्यादा करना पड़ेगा, जिससे कि इसमें बाइंडिंग अच्छी सी आ जाए। बस इस पर हल्का हल्का घी लगाकर हम इसको पलट पलट कर अच्छी तरह से सेक लेंगे। इन पर बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आना शुरू हो गया है। बिना स्क्वायर वाले कबाब को भी मैं साइड में रख कर सेक लूँगी। हल्का हल्का सा घी लगाना है और इनको पलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। बहुत ही जल्दी बन जाएंगे, चार से पाँच मिनट में ही तैयार हो जाते हैं। जितनी जल्दी ये तैयार होते हैं, खाने में भी ये उतने ही tasty हैं। इस बार आप इनको ज़रूर ट्राई करें। आप व्रत में या बिना व्रत के भी इसको खा सकते हैं, बहुत ही tasty लगते हैं। इनका कलर देखिए कितना अच्छा सा आया है। अब इसके साथ सर्व करने के लिए मैं साथ में इसके बना रही हूँ एक डिप। हरी चटनी और डिप के साथ इनका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। डिप बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है चार बड़े चम्मच दही के या वन फोर्थ कप दही, जिसमें मैं डाल दूंगी एक छोटा चम्मच चीनी का, दो से तीन मैंने यहाँ पर हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च को बारीक काटा है, आप चाहें तो क्रश भी कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक नींबू का रस। बस इन सब चीज़ों को मिक्स करना है, हमारी बहुत ही tasty सी डिप तैयार है।
इसके साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी एक पिंच नमक। कबाब हमारे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। प्लेटिंग के लिए मैं इसको इनको ऐसे ही रख रही हूँ, आप चाहें तो काट कर भी रख सकते हैं। इसको आप अगर सैलेड की जगह सैलेड के साथ यूज़ सर्व करना चाहते हैं तो आप इसको मूली को ग्रेट करके भी इसके साथ सर्व कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको चटनी और डिप के साथ ही सर्व करूँगी। बहुत ही tasty, बहुत ही अलग सी रेसिपी है। आप इस नवरात्रि इसको ज़रूर ट्राई करें। वीडियो देखने के बाद, रेसिपी को ट्राई करने के बाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ ही बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसी तरह की आसान सी और बहुत ही अलग सी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपनी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हैप्पी नवरात्रे।